तो है गाइस, jio ने एक सर्विस लॉन्च किया है इमरजेंसी data lone के नाम से। इसमें आपको लोन के तौर पर डेटा दिया जाएगा। जैसे कि गाइस आपका रिचार्ज ख़त्म हो गया है, आपको इमरजेंसी में डेटा चाहिए होगा, तो गाइस आप बिल्कुल ईजिली jio की तरफ से आपको data lone दिया जाएगा। तो गाइस आज की इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कैसे आपको यहाँ पर data lone लेना है। गाइज वो भी पूरा पाँच जी बी तक आप data lone ले सकते हो, वो भी बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज दिए हुए। तो गाइस सब कुछ आज की इस वीडियो में लाइव प्रूफ के साथ होगा। सो ज़रा ज़रा इस वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल पर नए हो तो यार Subscribe करना। तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और सीखते हैं हम कैसे jio में इमरजेंसी data lone लेना है। तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस jio का इमरजेंसी data lone लेने के लिए गाइस आपको अपना my Jio application play store से अपडेट कर लेना है। लेटेस्ट वर्जन में गाइस इसे अपडेट कर लेना है एंड गाइस इसे ओपन करना है। तो गाइज यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। सिंपली आपको ऊपर थ्री डॉट दिखाई देंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर गाइज देख सकते हो इमरजेंसी data lone के नाम से यहाँ पर नया फीचर ऐड किया गया है। सिंपली इस पर आपको क्लिक करना है। एक बैनर आपको यहाँ पर मिलेगा, जो यहाँ पर देख सकते हो इमरजेंसी data lone के नाम से ये बैनर होगा। तो गाइज यहाँ पर आप पूरा one G B emergency data loan ले सकते हो। तो गाइज कैसे लेना है, इसके लिए सिंपली आपको नीचे प्रोसीड वाला ऑप्शन मिलेगा, सिंपली इस पर क्लिक करना है। तो गाइज यहाँ पर देख सकते हो, मैं अगर मैं यहाँ पर गेट इमरजेंसी data lone पर क्लिक करूँगा तो मुझे यहाँ पर वन जी बी यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर देख सकते हो लोन के तौर पर वन जी बी डेटा मिलेगा। एंड यहाँ पर अवेलेबल क्वांटिटी में आप देख सकते हो यहाँ पर मैं फाइव टाइम यहाँ पर वन वन जी बी करके यहाँ पर डेटा ले सकता हूँ और इस वन जी बी डेटे की प्राइस लगभग ग्यारह रुपये होगी। तो गाइज़ यहाँ पर आपको क्या करना है, गेट इमरजेंसी डेटा पर जैसे आप क्लिक करते हो तो आपको लोन के तौर पर दोस्तों यहाँ पर वन जी बी डेटा आपके jio सर्विस में ऐड कर दिया जाएगा। तो गाइज यहाँ पर गेट इमरजेंसी डेटा पर हम क्लिक करते हैं एंड आपको यहाँ पर अपना नंबर दिखाएगा जिस नंबर में आपको वन जी बी डेटा यहाँ पर लेना है। एंड गाइज नीचे मिलेगा एक्टिवेट नाउ का ऑप्शन, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। तो गाइज यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो देख सकते हो इमरजेंसी data lone एक्टिवेट, देख सकते हो यहाँ पर हमारा वन जी बी data lone यहाँ पर एक्टिवेट हो चुका है। तो गाइज इस तरीके से बिल्कुल आप बहुत ही ईजिली यहाँ पर लोन ले सकते हो, इजीली आप इसे पे कर सकते हैं। गाइज यहाँ पर अभी मेरा यहाँ पर ये पैक एक्टिवेट हो चुका है, मुझे यहाँ पर वन जी बी डेटा मिल चुका है। एंड गाइज यहाँ पर फिलहाल मैं यहाँ पर यस कर देता हूँ। एंड गाइज यहाँ पर बिल्कुल ईजिली आप पे भी कर सकते हो। सो गाइज आपको यहाँ पर data lone लेने के लिए आपको यहाँ पर जैसे कि आपको डेटा मिल चुका है और दोस्तों आप चाहते हो कि मैं इस data lone को क्लियर करना, तो गाइज उस लोन को क्लियर करने के लिए सिंपली आपको फिर से अपने थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, इमरजेंसी data lone पर क्लिक करेंगे एंड गाइज आपको फिर से वही इंटरफेस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा।
तो गाइज यहाँ पर वही इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सिंपली आपको नीचे प्रोसीड वाला ऑप्शन मिलेगा, फिर से इस पर क्लिक करेंगे तो गाइज यहाँ पर कुछ इस तरह का बैनर आपको यहाँ पर शो होगा। तो गाइज जैसे कि हमने अभी अभी यहाँ पर वन जी बी data lone लिया था, मैं चाहता हूँ कि फिर से मैं इसे क्लियर कर दूँ, जैसे कि मैं इसको पे कर दूं बाद में, जैसे कि मेरा वन जी बी यहाँ पर मैं रिचार्ज करना चाहता हूं। तो गाइज जैसे कि मैं इसे पे करना चाहता हूं तो क्लियर ड्यू पर क्लिक करके गाइज बहुत ही ईजिली आप किसी भी यूपीआई के माध्यम से इसे क्लियर कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पर आपको फ़ोन पे हो गया, जैसे कि पेटीएम हो गया, इनके थ्रू आप किसी भी यूपीआई के थ्रू आप बहुत ही ईजिली इनको पे करके आप यहाँ से इनका क्लियर ड्यू कर सकते हो। और गाइज यहाँ पर मैं चाहूँ तो यहाँ पर पूरे फोर टाइम अभी भी यहाँ से डेटा ले सकता हूँ। जैसे कि मुझे वन जी बी की और ज़रूरत होगी तो भी मैं यहाँ पर गेट इमरजेंसी डेटा पर क्लिक करके यहाँ पर पाँच टाइम तक डेटा ले सकता हूँ, जिसे मैं बाद में भी पे कर सकता हूँ। तो गाइज इस तरीके से आप बहुत ही इमरजेंसी में अगर आपको डेटा चाहिए होगा तो इस तरीके से आप यहाँ पर इमरजेंसी data lone ले सकते हो। यहाँ पर कोई भी आपको बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज दिए आप यहाँ से data lone ले सकते हो। तो I hope guys ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आए तो Like शेयर करना, चैनल बनाए हो तो यार Subscribe करना। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।